जैम आतादी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 अगस्त से 11 अगस्त तक के तुला राशी फल के बारे में अगस्त माह का ये सब्ता है, तुला राशी के जात्कों के लिए कैसा रहेगा? तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें दोस्तों इस हफते की शुरुआत बुद्ध के करक राशी में जाने से हो रही है बुद्ध को मिथुन और कन्या राशी का स्वामी माना जाता है और बुद्ध का गोचर व्यापार, स्वास्थ है और रिलेशन्सिप को प्रभावित करता है तो चलिए जानते हैं तुला राशी के लिए बुद्ध का यह गोचर और ये सब्ता कैसा रहने वाला है दोस्तों यदि तुला राशी की बात करें तो प्रेम समंधों के मामले में आपके लिए ये सब्ता बहुत ही अच्छा रहेगा लेकिन आपके मन में किसी बात को लेकर कुछ घपराहट या कुछ पशु पेश रह सकती है इस सब्ता हाँ आपको भावनात्मक तोर पर थोड़ी बेचानी हो सकती है अंत में लव लाइफ के मामले में आपके इंट्यूशन पावर बड़ी अच्छी होगी और आप अच्छे निर्ने ले पाएंगे अच्छी समझ रख पाएंगे इस सब्ता हाँ आपके लिए यात्रा का योग बना हुआ है कहीं घूमने आप जा सकते हैं किसी नजदीकी के साथ या फैमली के साथ कारिय स्थल पर आपको जो कुछ खास जानकारी मिले उस पर नज़र बना कर रखें बाद के दिनों में ये आपकी कामा सकती है और किसी योजना पर आप इस समय काम कर सकते हैं उसे भी जिजक आप योजना को आमल में लाएं उसमें आपको सफलता मिलने की संभावना है साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें